अस्चलाम हुलीकूम विल्कम टू अंजुमका कीचेन कैसे हैं आप सब उमीद है सब खेंडियस से होंगे आज हम बनाएंगे भुना कीमा वो भी मेरे स्टाइल में चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैं आपको दिखा देते हैं इसके लिए हमने लिया है पॉना कीलो कीमा के आधा कीलो प्यास जिसको हमने लंबी-लंबी स्लाइज के कर ली है 10 हरी मिल्ची का पेस्ट, 4 ती स्पून धन्या पॉडर, 1 ती स्पून गरम मसाला, 2 टेबल स्पून अध्रक लस्तन का पेस्ट, 1 ती स्पून हल्दी पॉडर, 2 ती स्पून नमक, नमक आप अपने टेस्ट के पॉर्डिंग डालिए 1.5 ती स्पून किल्ली पॉडर, 1 तेस्पत्त, 3 लॉंग, 2 छोटी लैची और एक बड़ा दाल्चीनी का टुकड़ा यहां प्लेट में हमने प्रेशर कुका पुखती है उसमें हमने मस्टर्ड वाइल याने के सरसो का तील गरम करने के लिए रख दिया था भ्रेश में मस्टर्ड पॉडरो, कड़ाम, 1-7 नाथ काथ काथ 2018今日 स्पून कलते कि नोगः स्पधंसे अफ्वान के लगे से तोड़ा दालके अधिkommen में 10% सब्सक्राइब आपका प्राइब डालने से कीमे का एक अलगी टेस्ट हो जाता है आप भी ज़रूर डाले प्यास गोल्डेन ड्राउन कलर की हो गई है अब हम इसमें आड कर देंगे कीमा और इने के अंदर जितना भी पानी है हम उसे बस्ते से ड्राय कर देंगे बिल्गी पानी दे दाना साथ इस प कीमे को अच्छे से भूल लेंगे जब तक इसका सारा पानी अच्छे से ड्राय हो जाता है कीमे का पानी बहुत अच्छे से ड्राय हो चुका है यह दिकिए तेल भी फूट चुका है अब हम इसमें आड कर देंगे सारे स्पाइस सब्से पहले हम इसमें आड कर देंगे प्य अब मेट कर देंगे अधर खुतन का पेस्ट हरी मिर्टी का पेस्ट लाल मिर्टी का पाउडर फिली पाउडर गरम मसाला अधर करेंगे हरी पाउडर्श खुनिया पाउडर और नमक तारी पीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अधर इलाजवाब बनता है कि भूनकीमा हमारे स्टाइल में आप भी अपने गरपेश जरूर ट्राइख केजिए तरवी चीजों को अच्छे से मिक्स करके हम लिट गवर करके तिन प्रेशण लेंगे यहां पर हमें पानी कर सबस्ट माल नहीं करना है प्यास ते अल्डेडी पानी दालता है इसी प्यास के पानी से हम कीमे को पका लेंगे करेंगे और टीन फ्रेषर ले लेकिशन का शखतन हे हैं इसने घंच का रिख कर हम वह कर देंगे और टीन फ्रेषर ले लेंगे ऑच कर दीन स्थिु आगे लिए लेड़ी तो रिख ने थाीं हिर बिखा की किई सक्षाइँ बधुषरु में पने थे एस मृट सो का दीन Katy ऐ, द घट्तन को खूल को замकोlden आप Micheis Lab这里 ज Figumella बहुत अची तरीके के इसीड दलेकर चुका है तैल भी छोर दिया है है मीश से एक करहाई में खाली करके हो बून लेंगे लकार वणने एक करहाई में निकाल लिया है मीãश हम इसे कीअ में हमने बिलकुल भी पानी आड़ नहीं किया है। आप देख सकते हैं 8जुटे сюжet कितना अच्य से किमा दिख रहा है उट्ण उससे हम करा है कशप़छा इस परप्यास दालते हैं तो उसमें पानी निकलता है आप भी कीमा इसी तरीके से बनाएगे, इंशालला बहुत ही अच्छा बनेगा और आप लोगों को बहुत पसंद आएगा ये कीमा, आप चाहें तो इसे पाओ के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ सर्फ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है ये कीमा, आप भी जरूर बनाइए अगर हमारी रेशिपी आपको अच्छी लगती है तो आप भी उपने कर पर ज़रूर किजिए हमारी इस वीडियो को लाइक शेर कमेंट जरूर कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नए-णे बने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं हमारी एक मज़ेदार रसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज